राजधानी में यदि अवैद निर्माण देखना हो तो आप पूरे लखनव में कही भी जाके देख सकते हैं। अगर आपने नहीं देखी है काला बजारी तो गौर्ड फरमाईए इस पर ये फैदाबाद से रोड लगी हुई है जो कुक्रेल बंधा से आती है और यहाँ पर देखेंगे किस तरीके से इस पर छट डला रखी है और निर्माण करा रखा है। जी हाँ अगर आपका सोर्स है सिफारिस है या फिर आपकी सेटिंग है अच्छी इसी नगर निगम है तो आप कहीं भी अपना निर्माण करा सकते हैं। ऐसे कि मैं देख पा रहा है आप लोग कि इसमें किस तरीके से यहाँ पर अवैद निर्माण कराया हुआ है। और शट बकायदाय पढ़ी हुई है। बकायदा सारा निर्माण का सामान भी रखा हुए है सामने, और ये शट पढ़ी हुई है। और नाले के उपर सरकारी जमीन पर बना रखा ह। यहाँ पर कीवल यह किस्सा एक का नहीं है। यहां पर जितने हैं सारे भवन, लाइन से नगर निगम की मिली भगत के चलते बनाए हुए है, निर्माण कराया हुआ है, देखे बकाईदा, देखे छट पड़ी हुए नालेक उपर, और यहां पर लोग रहे रहे हैं, और यह देखे कितने अच्छे से सब, अभी भी काम चल हैं, लिकिन हमारा नगर निगम है, जो काला बजारी को अंजाम दे रहा है, केवल अपनी काला बजारी को आगे उजागर ना हो पाए, इसलिए लगातार बचता घूमता है हमारे सवालों से, और बिल्कुल भी अंकुस लगा पाने पे, चाहें गंदगी का हो, चाहें कुछ भी हो, हर छेतर में नाकामिया अभी यहां पर हासिल होती दिखाई देती हैं नगर निगम को, लिकिस तरीके से नाले पर अवयत कप्जा करके, सरकारी जमीनों पर यह बनाया जा रहा है, लेकिन फिर भी इसके बाद भी यहां पर कोई नगर निगम ध्यान नहीं देता है, जिसको लगातार स्वतन प्रभात की मोहिम दिखाई जा रही है, जिसके उपर बिल्कुल भी अंकुष नहीं है नगर निगम का, किस प्तरकार से यह देख रहे हैं, बाउंडरी आपके पास सामने हैं, लेकिन उसके बाद भी जो है, यहाँ पर कोई नगर निगम का।